टेस्टी, डिलीशियस, टेम्पटिंग ऐसा नाश्ता किसे पसंद नहीं। अगर वो नाश्ता कुछ अलग तरीके का हो, ठंडी के दिन चालू है तो पराठे खाने का मन सभी का करता है। और पराठों के साथ वाइट वाला घर का बना मक्खन हो तो बात ही कुछ और है। ऐसी ही रेसिपी है gobi paratha, different style, unique style, instant ऐसा बनकर तैयार हो जाएगा। आप इसे लंच में भी खा सकते हैं, डिनर में भी खा सकते हैं, सुबह नाश्ते में भी खा सकते हैं। इतनी बढ़िया रेसिपी है, आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए। आप अंदर से देख सकते हैं ये स्टफिंग कितना बढ़िया दिख रहा है। जब आप खाएंगे तो आपको लगेगा नहीं ये गोभी का पराठा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं गोभी और मटर का पराठा बनाने के लिए। मैं स्मिता मागाड़े, Multi Kitchen Pune में आप सबका स्वागत है। चटपटे, टेस्टी, डिलीशियस, टेम्पटिंग, मुंह का स्वाद बढ़ाने वाले मटर और गोभी के पराठे बनाने के लिए हरे वाले मटर एक कप लिए हैं, ताज़े वाले। 250 ग्राम गोभी लिया है, इसे टुकड़ों में कट कर लिया है। फिर रख देंगे कढ़ाई में पानी उबालने के लिए और फिर इसमें डाल देंगे नमक। नमक के साथ पानी को अच्छी तरह उबाल आने देंगे, अच्छी तरह उबल जाना चाहिए पानी। और जैसे ही पानी में उबल आएगा इसमें डाल देंगे बस पिंच ऑफ चीनी, शुगर डाल देंगे पिंच ऑफ, और फिर इसमें डाल देंगे हरे मटर गोभी उबालने के लिए, ताकि गोभी के अंदर की इम्प्योरिटी तो निकल जाए और मटर भी अच्छी तरह पानी में गोभी और मटर पक जाए। ये दोनों को अच्छी तरह एक 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसी तरह उबालने देंगे, ताकि ये अच्छी तरह पक भी जाए और इम्प्योरिटी भी निकल जाए। और 10 मिनट इसे ऐसे ही उबाल आने देंगे मीडियम फ्लेम पर। फिर सबसे पहले इसे मुंह का स्वाद बढ़ाने वाला मसाला तैयार करेंगे। पराठे का Multi Kitchen Pune स्पेशल जीरा लिया है 2 टीस्पून, काली मिर्च है 9, हींग है, टुकड़ों वाला हींग मैंने यहाँ यूज़ किया है। और फिर इसे अच्छी तरह जब तक जीरे का कलर बदल नहीं जाता तब तक इसे हमने फ्राई करना है, भून लेना है। और जीरे का कलर जैसे ही बदल जाए आप देख सकते हैं, फ्लेम को कर देंगे ऑफ। इस मसाले को ठंडा होने देंगे, अच्छी तरह पूरी तरह ठंडा कर लेना है। और आप देख सकते हैं मटर जैसे ही ऊपर आए 10 मिनट बाद गोभी दोनों भी अच्छी तरह पक चुके हैं। मीडियम पक जाते हैं, ज़्यादा नहीं, 10 मिनट में अच्छी तरह ये और फिर इसे छान लेंगे पानी को। पानी पूरा निकालना है और इसे छन्नी को इसी तरह कढ़ाई में रख देना है ठंडा होने के लिए, ताकि पूरा पानी भी निकल जाए और पानी कढ़ाई में गिर जाए। और इसे ठंडा कर लेंगे पूरी तरह। और फिर ये मसाला भी ठंडा हुआ है जो हमने भून लिया था और इसे डाल देंगे मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में डालने के बाद इसमें डाल देंगे नमक। काला नमक लिया है एक टीस्पून और आमचूर पाउडर वन फोर टीस्पून या आधा टीस्पून, मैंने यहाँ आधा टीस्पून यूज़ की है और इसे ग्राइंड कर लेंगे। महीन ऐसा तैयार है Multi Kitchen Pune स्पेशल पराठे का मसाला। आप ये मसाला घर में तैयार कर सकते हैं, इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं। जब मन चाहे तब पराठे के लिए ये मसाला यूज़ कीजिए और जिसमें हमने मसाला तैयार किया था उसी जार में डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और चार हरी मिर्च। आप स्वाद अनुसार हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर इसे ग्राइंड कर लेंगे, महीन ऐसी पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट तैयार है, फिर लेंगे एक बड़ा वाला बाउल, उसमें डाल देंगे ये हरे मटर और गोभी और इसे अच्छी तरह हम स्मैश कर लेंगे। ये पूरा ठंडा हुआ है, ठंडे करने के बाद ही हमने इसे बाउल में डाल दिया है। फिर डाल देंगे हरी मिर्च और अदरक की पेस्ट और फिर इसे मसाला डाल देंगे। जो मसाला हमने घर पर तैयार किया है, पराठा मसाला Multi Kitchen Pune स्पेशल, यह सवा टीस्पून मसाला हमने डाल दिया है और अच्छी तरह से स्मैश कर लेंगे स्मैशर से। 10 मिनट में ये जब पक जाता है पानी में तो अच्छी तरह स्मैश हो जाता है। ये अच्छी तरह स्मैश हो चुका है। फिर इसमें डाल देंगे और स्वाद बढ़ाने के लिए धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डाल दी है दो टेबल स्पून, सॉरी दो teaspoon red chilli powder one four teaspoon नमक डाल देंगे एक टीस्पून सेंधा नमक का यहाँ मैंने यूज़ किया है। फिर डाल देंगे हरी वाली धनिया दो टेबलस्पून महीन कटी हुई और फिर इन सभी चीज़ों को हल्दी के साथ मिक्स कर लेंगे। हल्दी वन फोर टीस्पून डालनी है और अच्छी तरह इन पूरे स्टफिंग को मिक्स कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाए और पराठे मुंह का स्वाद बढ़ाने वाले बनेंगे। इसमें तो कोई शक नहीं है, ताकि हमने अच्छे इंग्रेडिएंट्स इसमें मिलाए हैं। माउथ वाटरिंग ऐसा ये पराठा बनकर तैयार हो जाता है। सबसे पहले पराठे का आटा गूंथ लेंगे। इसके लिए लिया है दो कप गेहूं का आटा। नमक डाल देंगे आधा टीस्पून।
और पानी डालकर इसका टाइट ऐसा डो तैयार करना है। जब हम पराठे बनाते हैं ना तो पराठे हमारे आटे के ऊपर डिपेंड होते हैं। अगर आटा अच्छी तरह टाइट गूंथ लिया जाए तो पराठे भी बढ़िया बन जाते हैं। अभी आटा जो गूंथा हुआ है, इसे लेंगे चकले पर। चकले को तेल लगाकर फिर से एक बार तेल में आटे को गूंथ लेंगे अच्छी तरह, ताकि पराठे बेलने में हमें कोई कठिनाई ना हो। बिल्कुल महीन ऐसा, टाइट ऐसा डो हमने गूंथ लिया है। अभी इसे बेल लेंगे अच्छी तरह से मीडियम साइज़ में। फिर लोई को हमने तेल लगा लिया है, फिर स्टफिंग डाल देंगे। स्टफिंग डालने के बाद इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। राउंड शेप में अच्छी तरह फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद ये जो ऊपर आता है इसे इसी तरह प्रेस करके हाथ में सबसे पहले इसे गोल गोल घुमा लेंगे और फिर इसे सूखा आटा लगाकर अच्छी तरह बेल लेंगे। हल्के हाथ से बेलना है, ज़ोर लगाकर नहीं बेलना है हमने। अच्छी तरह बेल लेंगे इसे और फिर तैयार हो जाएगा हमारा पराठा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया पराठा बेल कर तैयार हो रहा है। बहुत ही टेस्टी ये पराठे लगते हैं। गोभी के हैं, लेकिन गोभी खाने में बिल्कुल लगता नहीं है, ताकि हमने इसे अच्छी तरह पानी में उबाल लिया है। इस तैयार है पराठा बेल कर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। अभी पैन को किया है हमने गरम मीडियम फ्लेम पर और पैन में डाल देंगे पराठा सेकने के लिए। अच्छी तरह पराठे को हम सेक लेंगे। दोनों साइड से अच्छी तरह सेकना है ताकि पराठा अंदर से अच्छी तरह सिक जाए। फिर घी या तेल दोनों में से एक आपको जो पसंद हो वो पराठे के ऊपर खूब सारा डाल दीजिए ताकि घी से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है पराठों में। आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं गरम गरम पराठों के ऊपर। यह हमने मक्खन लिया है, घर का बना मक्खन, और फिर घी डालने के बाद ये अच्छी तरह सीख चुके हैं। आप कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। गेहूं का आटा भी अच्छी क्वालिटी वाला हमने यूज़ करना है, तभी जाके इसी तरह पराठे तैयार हो जाते हैं। देखिए कितने बढ़िया तैयार हुए हैं। Multi Kitchen Pune special गोभी मटर के पराठे ठंडी के दिनों में खास बनाए जाते हैं। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए। इसी तरह हम सभी पराठे तैयार कर लेंगे। टेस्टी माउथ वाटरिंग ऐसे पराठे सभी बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया टेस्टी, डिलीशियस बनकर तैयार हो जाते हैं। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी घर पर ट्राई कीजिए और अपना पूरा दिन स्पेशल बनाइए। Multi Kitchen Pune चैनल को जो पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए। ये पराठा हम तोड़कर भी देखेंगे, अंदर से स्टफिंग आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया स्टफिंग दिख रही है। गोभी मटर के पराठे ऐसे तो बच्चे खाएँगे नहीं, इस तरह से आप पूरे घर वालों को ये पराठे बनाकर घर के बने मक्खन के साथ खिला सकते हैं। ज़रूर ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। अगली नई रेसिपी आपको कौन सी चाहिए ज़रूर ज़रूर कमेंट में आप लिखिए, ताकि हमारा हौसला ऐसा ही बढ़ता रहे। Multi Kitchen Pune चैनल को फेसबुक और इंस्टाग्राम पे ज़रूर ज़रूर फॉलो कीजिए। खाते रहिए, खुश रहिए।